Hello students, class 3 हमारी किताब व्याकर में देनी है पार्ट ठोलिए, पार्ट दो पार्ट का नाम है वर्ड विचार जिसमें हमने आपको पहले पढ़ाया था वर्ड किसे कहते हैं? वर्ड छोटी से छोटी दोनी जिसके आप टुप्रे ना हो सकें वर्ड कहलाती है वर्ड दो प्रकार के होते हैं कौन कौन से? नमबर बन स्वाइन जुस्वर और नमबर टू व्यांजन फिर हमने बढ़ाया था स्वर कितने प्रकार के होते हैं? दो रास्वर और दिर्वस्वर फिर हमने बढ़ाया था आपको व्यांजन वेंजन केतने प्रकार के होते हैं तीन इस पर्ष वेंजन अन्ता इस्था वेंजन उस वेंजन ठीक फिर हम लोग पढ़े थे साइनिक्थ वेंजन साइनिक्थ वेंजन किसे कहते हैं और अतिरिक्थ वेंजन दित वेंजन फिर आई योगवा हम लोगों ने पढ़ाता अनुस्वार और अनुनासिक ठीक आप हमने कहा था कि अगली वीडियो में हम आपको एक्सरसाइज गरवाएंगे ठीक है तो चलिए आज हम लोग वही करते हैं क्या करेंगे एक्सरसाइज काहल सही भी करके आगे अगली वीडियो में हम एक्सरसाइज करवाएंगे तो चलिए करते हैं का सही विकल्ब के आगे सही लगाएं ठीक नमबर वन है वर कहते हैं किसे धौनी के सबसे बड़े खंड को भा धौनी के सबसे छोटे खंड को दोनों खंडों को तो धौनी के सबसे छोटे खंड को तो यह आपका सही है टिक कर लिजे वर्ड माला कहते हैं किसे आ, वर्डों के समु को बा, वर्डों के क्रामिक समु को सभी वर्डों के निश्चीताव क्रामिक समु को तो सा सही है आपका सभी वर्डों के निश्चीताव क्रामिक समु को नमबर त्री पर ये एक वड़ को बोरते समय हमारे मुझ से, ठीक、 नमबर A स्वर निकलते हैं, नमबर 22 गैम लेंजर निकलते हैं, नमबर चाह सहीं हैं, धौनी निकलते हैं, ठीक、 नमबर फॉर स्वरवरणों की संख्या होती है आप नव दस सा ग्यारा स्वरवरणों की संख्या कितनी होती है ग्यारा ही हमने आपको पढ़ा रहते हैं कि स्वर किसे कहते हैं ठीक है चंद्र बिंदु को कहा जाता है यह जो आपको निशार बना होता है इसे हम चंद्र बिंदु कहते हैं तो इस चंद्र बिंदु को हम क्या कहते हैं अनुनासिक, अनुस्वार या आयोगवा तो बताएए क्या कहते हैं अनुनासिक यह इसे टिक कर लेज़ें टिक खा है, सही करण के सामने, सही तथा गलत के सामने, गलत लगाएं नमबर वन, भासा की सबसे छोटी रोनी, जिसके ख़ण ना किये जा सकें, वर्ड कहलाती है, सही नमबर टू, वर्डों के निश्चीत अल्क्रामिक समू को वर्माला कहते हैं यह हमने पढ़ाया था, सही है यह वर्माला नमबर त्री, दो वेंजनों के सहींग से बने वेंजन, सहींग वेंजन कहलाते हैं यह भी आपका सही है, ठीक है जिन वेंजनों को बोलने में कम समय लगता है उन्हें दिर्ग स्वर्ग कहते है ये गलत है उन्हें रास स्वर्ग कहते है Cheru इस पर शवेंजन है कौन सा काप वा यहा तु काप यहां पे फिल कर लेंगे नमबर टू जिस स्वर को बोलने में कम समय लगता है उसे डैस स्वर कहते है कौन सा दिर्ग या रास रास स्वर को बोलने में कम समय लगता है नमबर त्री डैस दित ब्यांजन है छा या आधरना नाक्त ये आधरना अरना दित ब्यांजन है साइउत वैन जाना आप्शान दिया है श्राइफ का सैउत वैन जाना है डेस उसम वैन जाना ला-सा सा उसम वैन जाना ठीक है नेξ साइब रेखा खीज में सुमें कीजिए रास्वर्ग अहाँ वा-ू ग्यां आओ रास्वर्ग ई है सा, नमबर सा को सा से मैच कर लीजे, उ, यानि, ठीक है, नमबर टू, देर्गु स्वार, कौन सा है, आहा, वा, उ, ग्या, आउ, तो, नमबर टू को या से मैच कर लीजे, आउ, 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 तो, आहा, आउ, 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 तो, नमबर अंतर सब्लेज कर लिएक थारा जीन आपका ग्यांदया हो यह यह सब्सूने पर ढले हैं प्रश्रों के उत्तर दिया है तो आप सब इसे कापी में वर्क करना है जो हमने आपको दे दिया है तो आप सब पीडिया पीडिया प्रश्रों के तो आप सब पावर कर लेंगे यह बुक में पर करना है और यह प्रश्रों कापी में आज के लिए इतना है नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे चैप्टर थ्री वर्ण सैंयोर थैंक्यू